बहुत अच्छी पहल है Vivek Agnihotri की, उसको जितना समर्थन मिल रहा है, मैं कहता हूँ बहुत शानदार है, बेहद शानदार है और बहुत ज़रूरी भी है। आप मुझे एक चीज़ बताइए, कोई रियल इंसिडेंट हुआ है, मतलब उस रियल इंसिडेंट के होने में इतना दर्द नहीं हुआ लोगों को जितना उसको दिखाने में हो रहा है। मैं कहता हूँ और दिखाइए, सब जाकर देखिए, सब फिल्म को देखिए, थिएटर में जाकर देखिए। और ये जो लिबरल्स हैं और ये खास तौर पर ये जो लॉबी है और ये जो गैंग है, इनकी औकात इनको दिखा देना बहुत ज़रूरी है। मैं कहता हूँ कपिल कपिल शर्मा या तमाम Bollywood ने सपोर्ट नहीं किया ना, इस देश के प्रधानमंत्री ने सपोर्ट कर दिया, उनसे बड़ा ब्रांड तो इस दुनिया में कोई नहीं है ना इस समय। करने दीजिए इनको। जैसा कि हुआ नवासी में, ये बिल्कुल चुप रहे, लेकिन उस चीज को, उस सारे इवेंट को, उस सारे जो इंसिडेंट हुआ, उसको अगर कोई फिल्म दिखाने की कोशिश कर रहा है तो ये बिलख रहे हैं। मतलब लोगों के परिवार के परिवार खत्म हो गए, पांच पांच लाख लोग एक जगह से दूसरी जगह चले गए, उनके परिवारों के साथ ऐसा हो गया, इनको तब दर्द नहीं हुआ, लेकिन आज उस सच्चाई को जब दिखाया जा रहा है तो ये रो रहे हैं सारे, क्योंकि ये जो लेफ्ट लिबरल्स हैं और खास तौर पर ये जो Congress है, जो ये अफजल गुरु वाली पार्टी है, इनकी प्रॉब्लम ये है कि ये माइनॉरिटी अपीजमेंट तुष्टिकरण में इतना घुस गए हैं कि वो चाहे कुछ भी कर दें, लेकिन अगर पर्टिकुलर कम्युनिटी से है तो Congress का हाथ उनके साथ रहना ही है, चाहे वो आतंकवादी हो, चाहे वो अफजल गुरु हो, चाहे वो यासीन मलिक हो, कोई भी हो, ये हर किसी के साथ रहेंगे।
नहीं, Congress की तरफ से तो बयानबाजी।
हिंदुस्तान को, इस देश को सही इतिहास जानने की आवश्यकता है। पहले ही रोमिला थापर से लेकर और तमाम वो लोग जिन लोगों ने इस देश का बंटाधार कर दिया और किताबों में किन किन लोगों को, यहाँ आतंकवादियों को भी मतलब एक बड़े बड़े चीज़ें पढ़ाई गई और भगत सिंह को भी जिन लोगों ने आतंकवादी पढ़ाया हो Delhi के स्कूलों में, मुझे लगता है उनके भरोसे इतिहास और फिल्म नहीं छोड़नी चाहिए। मैं शुक्रगुजार हूँ इस देश की सोशल मीडिया का, इस देश के हिंदुओं का, दुनिया में इनफैक्ट हिंदुओं का, जिन्होंने इस बात को टेकअप किया, इशू बनाया और वो आज थिएटर्स तक जा रहे हैं। क्योंकि अगर आप सही इतिहास नहीं पढ़ेंगे तो ये आपको कहीं ना कहीं अंधेरे में लेकर जाएगा और वही तो ये सब चाहते हैं। लेफ्ट वालों की अप्रोच रही है, Congress की अप्रोच रही है। मैं तो कहता हूँ ये क्या हर चीज़ पर बननी चाहिए। जिस तरीके से राम भक्तों का बोगी, ट्रेन की बोगी पूरी जला दी गई थी, गोधरा पर भी बनाइए, क्यों नहीं बनाइए, बिल्कुल बनाइए। मैं तो कहता हूँ जिस तरीके से पश्चिम बंगाल में इलेक्शंस के बाद हिंसा हुई है और महिलाएं और बच्चे और बड़े-बड़े परिवार जो है माइग्रेट कर कर आसाम चले गए और जब वहां पर राज्यपाल गए तो उनके पैरों में वो लेट रहे थे, क्यों नहीं बनानी चाहिए, बिल्कुल बनानी चाहिए। अभी चार दिन पहले उत्तर प्रदेश में इलेक्शन खत्म हुआ है, कोई ये घटना सुनाई आई है क्या? कोई झंडा, कोई डीजे, कोई ड्रामा, कुछ नहीं हुआ। तो मुझे लगता है कि इन लोगों को ऐसे ही एक्सपोज करना चाहिए और ये जितने बिलखेंगे इनको जरूरी है समझ में आएगा कि दुनिया कैसे चलती है।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मनीषा डिंडोरिया। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे The Kashmir Files. इस फिल्म को लेकर काफ़ी ज़्यादा चर्चाएं हो रही है। देखिए, जिस तरीके से डायरेक्टर Vivek Agnihotri ने इस फिल्म को दर्शाया है, उसे देखकर हर कोई जो भी ये फिल्म देखकर आ रहा है काफ़ी इमोशनल हो रहा है। लेकिन इस फिल्म पर विवाद कौन क्रिएट कर रहा है? अभी मैं देख रही थी Congress के पेज से एक ट्वीट किया गया है जिसमें उन्होंने जस्टिफिकेशन दिया है कि ज़्यादा को मारा गया था कश्मीर के कश्मीर कश्मीर का जो हुआ था मुद्दा उसके दौरान। और देखिए, इसमें बता रहे हैं कि 300 मरे थे और 15,000 जो है।
गया था। तो Congress की तरफ से तरफ से ये विवादित ट्वीट जो है काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है, उसको जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसको लोग एक शर्मनाक हादसा बताते हैं। shivam tyagi जी इस वक्त मेरे साथ हैं। सर, Congress की तरफ से जो शर्मनाक ट्वीट हम देख रहे हैं, जस्टिफिकेशन किस बात का देना चाह रहे हैं? मुस्लिमों की तादाद ज़्यादा थी मरने वालों में, हिंदुओं की कम थी, ये क्यों बताया जा रहा है?
सबसे पहले तो मैं एक चीज़ कहना चाहता हूं कि जितना जितना चीखा चिल्ली और जितना रोना धोना अब इस फिल्म को लेकर हो रहा है, उतना रोना धोना अगर जब कश्मीरी पंडितों के साथ ये अत्याचार हुआ और पाँच लाख कश्मीरियों को वहां से भगाया हुआ भगाया था, इतना रोना धोना Congress वालों ने तब कर लिया होता अगर वो विपक्ष में भी थे तो ये सिचुएशन ना देखने को मिलती, उनको अब तक जगह मिल जाती वापस। मसला बहुत साफ है, जब आपने वहां पर पंडितों को छोड़ा ही नहीं, हिंदुओं को छोड़ा ही नहीं, तो मरने वालों की संख्या कहाँ रह जाएगी? इन्होंने संख्या बताई है टेररिस्ट अटैक्स में। केरला Congress की जो बात आप कर रहे हैं, जो केरला Congress कह रही है कि इतने सालों में जब हिंदुओं को भगा दिया वहां से नारा लगाकर और आपने वहां छोड़ा ही नहीं उनको, तो फिर मरने का तो सवाल ही नहीं उठता। इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है, उनके साथ कुछ Congress के जो लोग हैं, जो या मंद बुद्धि मैं उनको कहूँ, या फिर मैं ये कहूँ कि उनको ज्ञान नहीं है, या फिर मैं ये कहूँ वो जानबूझकर कवर अप कर रहे हैं, कहते हैं कि उस समय वीपी सिंह की सरकार थी और जिम्मेदारी थी और जगमोहन जी होते थे, वो गवर्नर थे, वो bhartiya janta party के थे। सबसे पहले मैं आपको ये समझ में समझाना चाहता हूँ कि या तो आप इतिहास को सही से पढ़ते नहीं हो या समझते नहीं हो। उससे सही एक साल पहले तक वहां पर राजीव गांधी की सरकार थी, सेपरेटिस्ट का बोलबाला था और खास तौर पर जेकेएलएफ के यासीन मलिक, जिसको आज bhartiya janta party की सरकार ने तिहाड़ में चक्की पिसवा रहे हैं, जिससे उसका बोलबाला था, सेपरेटिज्म की हवा थी। और मेजर सबसे बड़ी जो दिक्कत हुई थी वहां पर कश्मीरी हिंदुओं को खास तौर पर जब वहां से निकाला गया, उसके पीछे पूरा एक लंबा सेपरेटिस्टों का इतिहास था जो आए दिन हंगामा करते थे। और उससे भी जरूरी जो जरूरी घटना थी वो 1986 में अनंतनाग में मुफ्ती मोहम्मद सईद के दौरान जब वो मुख्यमंत्री थे, दंगे हुए थे। उस समय मुफ्ती मोहम्मद सईद Congress के मुख्यमंत्री थे वहां पर और काफी करीब थे राजीव गांधी जी के। महत्वपूर्ण बात वहां पर यह है कि जिस तरीके से राजीव गांधी ने अपने पूरे टेन्योर में वहां पर जेकेएलएफ को पनपने दिया, यासीन मलिक को पनपने दिया, सेपरेटिस्टों को पनपने दिया, उनको शेल्टर नहीं दिया, हिंदुओं की बात नहीं की, और उसके बाद जब वो सरकार से गए, एक साल पुरानी मात्र सरकार थी, वो उस समय वहां नहीं रोक पाई, सेपरेटिस्टों का बहुत ज्यादा बोलबाला था। और उस पर्टिकुलर बात को छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए कि वहां पर उस समय पर क्या हुआ। उसके बाद आपने इस देश में आज तक कभी Congress को यह कहते हुए भी एक चीज बताइए, नवासी नब्बे से लेकर आज अगर हम बात करें तो करीब करीब बत्तीस साल हो गए। बत्तीस साल में कोई बत्तीस शब्द बता दे मुझे, ये जो दत्तात्रेय ब्राह्मण Rahul Gandhi बैठे हुए हैं, जिन्होंने एक बार भी कहा हो, बत्तीस शब्द भी बोले हो कि हम आ, पंडितों को वापस लाएंगे। बत्तीस साल में इनको सूझा नहीं क्या? बत्तीस साल में इनको पंडित नजर नहीं आए? अपने आप को तो कश्मीरी पंडित बताते हैं ये, लेकिन एक शब्द नहीं बोला। उसके बाद जिस bhartiya janta party की सरकार की ये बात करते हैं, 1995 में महाराष्ट्र में जब शिवसेना और bhartiya janta party की कोएलिशन की सरकार बनी, पहली वो ऐसी सरकार थी जिसने कहा कि हम उन विस्थापित हिंदुओं को जगह देंगे। bhartiya janta party की सरकार जिस दिन से आई है हमेशा से, और उससे पहले से हमेशा से ये कहती रही है कि हम कश्मीरी हिंदू पंडितों को खास तौर पर वहां पर जो विस्थापित हुए उनको वहां पर फिर से बसाएंगे। अभी तक पाँच सौ सतासी के करीब बसे भी हैं। एजेंडा ये है कि उन सबको वापस बसाया जाए। लेकिन ज़रूरी चीज़ ये है कि जिस तरीके से आतंकवादी और इनको सपोर्ट करने वाला हमारे देश का एक लिबरल ग्रुप जो आज एक फिल्म से इतना बिलख रहा है, एक भाई जिसके सामने उसकी बहन का बलात्कार कर दिया होगा उस समय लाइव, तब आपकी आंखों में आंसू नहीं आए, तब आपको नजर नहीं आया, परिवार के परिवार खत्म कर दिए होंगे, तब इन कांग्रेसियों को एक आंसू नहीं आया। बत्तीस साल में बत्तीस शब्द नहीं निकले इनसे, और आज ये कह रहे हैं कि ऐसा चल रहा है। दूसरी बात यह भी है कि आप कहीं पर भी टोटलिटी में उठाकर देखेंगे, सरकार लगातार bhartiya janta party ने जिस तरीके से प्रयास किए हैं, और पिछले कुछ समय में आपने देखा होगा कि खासतौर पर सिविलियंस पर किस तरीके से हमला हुआ, हिंदुओं पर हमला हुआ, तो सरकार की जिम्मेदारी है और सरकार इस काम को कर रही है कि उनको एक माहौल दिया जाए जिसमें वो सेफ महसूस करें। लेकिन आज मुझे सिर्फ इतना समझ में नहीं आता कि बेटी के साथ बलात्कार हो जाए तो ये कांग्रेसियों को सुकून है, ये चुप रहेंगे। किसी बहन के साथ बलात्कार हो जाए तो ये कांग्रेसी चुप रहेंगे, किसी माँ के साथ बलात्कार हो जाए तो ये कांग्रेसी चुप रहेंगे, किसी के पिता को, भाई को, जैसा कि हुआ नवासी में, ये बिल्कुल चुप रहे। लेकिन उस चीज को, उस सारे इवेंट को, उस सारे जो इंसिडेंट हुआ, उसको अगर कोई फिल्म दिखाने की कोशिश कर रहा है तो ये बिलख रहे हैं। मतलब लोगों के परिवार के परिवार खत्म हो गए, पांच पांच लाख लोग एक जगह से दूसरी जगह चले गए, उनके परिवारों के साथ ऐसा हो गया, इनको तब दर्द नहीं हुआ। लेकिन आज उस सच्चाई को जब दिखाया जा रहा है तो ये रो रहे हैं सारे, क्योंकि ये जो लेफ्ट लिबरल्स हैं और खास तौर पर ये जो Congress है, जो ये अफजल गुरु वाली पार्टी है, इनकी प्रॉब्लम ये है कि ये माइनॉरिटी अपीजमेंट तुष्टिकरण में इतना घुस गए हैं कि वो चाहे कुछ भी कर दें, लेकिन अगर पर्टिकुलर कम्युनिटी से है तो Congress का हाथ उनके साथ रहना ही है, चाहे वो आतंकवादी हो, चाहे वो अफजल गुरु हो, चाहे वो यासीन मलिक हो, कोई भी हो, ये हर किसी के साथ रहेंगे।
नहीं, Congress की तरफ से तो बयानबाजी आ रही है, साथ ही Bollywood की तरफ से भी कोई प्रचार नहीं किया जा रहा इस मूवी का। एक पोस्टर तक मैं नहीं देख पा रही हूँ कि मूवी थिएटर के बाहर लगा हो। कपिल शर्मा ने मना कर दिया प्रमोट करने से मूवी को, और राणा अय्यूब का भी एक ट्वीट मैं देख रही थी जिसमें वो कह रही थी कि एक कम्युनिटी के लोगों को हर्ट करने की कोशिश की जा रही है।
जिनको, जिनका, जिनका बुद्धि, जिनका तर्क है ही नहीं, उसके बारे में क्या ही कमेंट करना। Bollywood से आप क्या ही उम्मीद कर सकते हैं। जिन लोगों ने अभी विधु विनोद चोपड़ा ने एक फिल्म बनाई थी कश्मीर को लेकर, मुझे उसका नाम याद नहीं है, क्या नाम था उसका, आ, कुछ ऐसा ही पर्टिकुलर नाम था, उसमें एक लव स्टोरी डाल के उसको पूरे तरीके से प्रमोट किया गया। नब्बे के दशक में, नवासी के दशक में, जहां लोगों को गया, आप उसमें से लव स्टोरी बनाकर और इस देश को परोस रहे हो। आजकल का बच्चा जो सबसे ज़्यादा फिल्म देखता है वो उसी को हिस्ट्री मान लेता है, तो उन रियल इंसिडेंट्स को सही तरीके से क्यों ना दिखाया जाए। उसको वहीं पर बैठकर जब कश्मीरी पंडितों ने वो फिल्म देखी थी तो गालियां दी थी विधु विनोद चोपड़ा को, रोने लगे थे लोग वहां पर। तो मेरा मानना है हिस्ट्री अगर आप सही नहीं बताएंगे, आप कहेंगे अंग्रेज़ बहुत शानदार थे, आप कहेंगे मुगल बहुत शानदार थे, बहुत अच्छे थे, देश के लिए बहुत कुछ किया, यही पढ़ा दीजिए देश को, फिर हज़ार तक, साल तक आपके और हमारे दादा और उनके दादा गुलाम क्यों थे? मुझे लगता है हिस्ट्री जैसी रही है, अगर वो हाश है तो उसको एज इट इज़ पढ़ाया जाना चाहिए। अगर एक कम्युनिटी ने या फिर एक कम्युनिटी के कुछ लोगों ने इस तरीके के कोई कांड किए हैं तो वो दिखाए जाने चाहिए, आजकल की जनता को, देश को बताया जाना चाहिए। क्योंकि आज ना ये जो सिचुएशन 90 में हुई थी पैदा, नवासी में, ये सिचुएशन 2030 या 40 में पैदा ना हो, उसके लिए ज़रूरी है। और मैं तो मानता हूं कि जिन लोगों ने अपने इतिहास, जो अपने लोगों ने अपना इतिहास भुला दिया, वो अपना भविष्य खत्म कर लेते हैं। तो अगर आप अपने इतिहास को याद नहीं रखते हैं, उसको सही जानते नहीं हैं, उसको समझते नहीं हैं, तो माफ़ कीजिए आपका भविष्य भी शायद फिर से वैसा ही हो जाए। इसलिए बहुत अच्छी पहल है Vivek Agnihotri की, उसको जितना समर्थन मिल रहा है, मैं कहता हूँ बहुत शानदार है, बेहद शानदार है और बहुत ज़रूरी भी है। आप मुझे एक चीज़ बताइए, कोई रियल इंसिडेंट हुआ है, मतलब उस रियल इंसिडेंट के होने में इतना दर्द नहीं हुआ लोगों को जितना उसको दिखाने में हो रहा है। मैं कहता हूं और दिखाइए, सब जाकर देखिए, सब फिल्म को देखिए, थिएटर में जाकर देखिए। और ये जो लिबरल्स हैं और ये खास तौर पर ये जो लॉबी है और ये जो गैंग है, इनकी औकात इनको दिखा देना बहुत ज़रूरी है। मैं कहता हूं कपिल, कपिल शर्मा या तमाम Bollywood ने सपोर्ट नहीं किया ना, इस देश के प्रधानमंत्री ने सपोर्ट कर दिया, उनसे बड़ा ब्रांड तो इस दुनिया में कोई नहीं है ना इस समय। करने दीजिए इनको।
बिल्कुल, जब तांडव जैसी सीरीज रिलीज हुई थी, जब हिंदू लोग इस पर आपत्ति जता रहे थे कि भगवान शंकर को गलत तरीके से प्रिटेंड, प्रिटेंड किया गया है, तब ये लोग बोल रहे थे फ्रीडम ऑफ स्पीच। अभी ये लोग क्यों बोल रहे हैं कि जो फीलिंग्स है उसको आहत पहुंचाई जा रही है या फिर गलत तरीके से दिखा रहे हैं?
मेरे, मेरे देश में या मेरे देश के, अ, किसी भी प्रदेश में अगर हिंदू को गया है तो उसको उसी तरीके से दिखाना चाहिए। वो है तो इसलिए उसको बहुत अच्छा बनाने की ज़रूरत नहीं है। हिंद-, हिंदुस्तान को, इस देश को सही इतिहास जानने की आवश्यकता है। पहले ही रोमिला थापर से लेकर और तमाम वो लोग जिन लोगों ने इस देश का बंटाधार कर दिया और किताबों में किन किन लोगों को, यहाँ आतंकवादियों को भी मतलब एक बड़े बड़े चीज़ें पढ़ाई गई और भगत सिंह को भी जिन लोगों ने आतंकवादी पढ़ाया हो Delhi के स्कूलों में, मुझे लगता है उनके भरोसे इतिहास और फिल्म नहीं छोड़नी चाहिए। मैं शुक्रगुजार हूँ इस देश की सोशल मीडिया का, इस देश के हिंदुओं का, दुनिया में इनफैक्ट हिंदुओं का, जिन्होंने इस बात को टेकअप किया, इशू बनाया और वो आज थिएटर्स तक जा रहे हैं। क्योंकि अगर आप सही इतिहास नहीं पढ़ेंगे तो ये आपको कहीं ना कहीं अंधेरे में लेकर जाएगा और वही तो ये सब चाहते हैं। लेफ्ट वालों की ये अप्रोच रही है, Congress की ये अप्रोच रही है। मैं तो कहता हूँ ये क्या हर चीज़ पर बननी चाहिए। जिस तरीके से राम भक्तों का बोगी, ट्रेन की बोगी पूरी जला दी गई थी, गोधरा पर भी बनाइए, क्यों नहीं बनाइए, बिल्कुल बनाइए। मैं तो कहता हूं जिस तरीके से पश्चिम बंगाल में इलेक्शंस के बाद हिंसा हुई है और महिलाएं और बच्चे और बड़े-बड़े परिवार जो है माइग्रेट कर कर आसाम चले गए, और जब वहां पर राज्यपाल गए तो उनके पैरों में वो लेट रहे थे, क्यों नहीं बनानी चाहिए, बिल्कुल बनानी चाहिए। अभी चार दिन पहले उत्तर प्रदेश में इलेक्शन खत्म हुआ है, कोई एक घटना सुनाई आई है क्या? कोई झंडा, कोई डीजे, कोई ड्रामा, कुछ नहीं हुआ। तो मुझे लगता है कि इन लोगों को ऐसे ही एक्सपोज करना चाहिए और ये जितने बिलखेंगे इनको जरूरी है समझ में आएगा कि दुनिया कैसे चलती है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका सर। ये थे हमारे साथ shivam tyagi जी, इन्होंने हमें बताया जिस तरीके से Congress अपना एक अलग ही एजेंडा चलाती है हर बार, तुष्टिकरण की राजनीति ये लोग करते हैं, जहां पर को अगर दिखा रहे हैं कोई कोई हिंदुओं को मारने की कोशिश कर रहा है तो उसको उसी तरीके से पोर्ट्रे किया जाएगा, ना कि उसमें राजनीति ढूंढकर ये देखना चाहिए कि फीलिंग्स को आहत किया जा रहा है। आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा आपका इस पर क्या कहना है। हमारे साथ ऐसे ही बना रहिए। धन्यवाद।